Hello everyone, welcome again to fineartstudy. जैसा कि आपको पता है DSSSB 2024 की वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुका है, जिसका बहुत ही जल्द आपको offical notification भी देखने को मिलेगा। और एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुका है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा बॉदर कर रही है, ठीक है, और कन्फ्यूजन है बहुत Qualification को लेकर और एज को लेकर, ठीक है, कि आ, क्या सिर्फ बीए वाले स्टूडेंट एलिजिबल हैं, क्या बीएफए सिर्फ बीएफए चल जाएगा, तो इस टाइप की। तो सबसे पहले इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी कि आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखिए, आप लोग, आपका जो बीएड है, हम ड्राइंग एंड पेंटिंग की बात कर रहे हैं, बीएड आपको नहीं चाहिए, ठीक है, और आपको सी टेट कंपलसरी नहीं है। बस आप इस बात का याद रखिएगा कि आपकी जो डिग्री है, आपके फैब में फॉर्म स्टार्ट है, बिफोर फॉर्म फिलिंग आपकी जो डिग्री है, चाहे वो बैचलर डिग्री हो चाहे वो मास्टर डिग्री हो, आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। क्योंकि अगर आपका फॉर्म फिलिंग के बाद आपके जो डिग्री का रिज़ल्ट है वो आया है तो DSSSB आपका डीवी के टाइम पर आपका फॉर्म रिजेक्ट कर सकती है, ठीक है। तो बस इस चीज़ का आप सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या बीएफए वाले स्टूडेंट हैं जिन्होंने सिर्फ बीएफए किया है वो एलिजिबल हैं, तो और क्या बीए वाले और एमए वाले स्टूडेंट जो हैं वो एलिजिबल हैं। तो देखिए, ये जो है, ये जब लास्ट टाइम वैकेंसी थी उसके बाद इन DSSSB की तरफ से चेंज किए गए हैं, ये सब आप जानते हैं। लेकिन DSSSB में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर बहुत ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती हैं, ठीक है। और सिर्फ इस बार थोड़ा सा इशू है और जिसकी वजह से ये वैकेंसीज डिले हुई हैं, वो है एज का इशू। तो वो तो जब offical notification आएगा तभी पता चलेगा कि क्या रहता है। बाकी देखिए, आपको फाइव ईयर डिप्लोमा होना चाहिए ड्राइंग एंड पेंटिंग में, ग्राफिक आर्ट, स्कल्पचर में, ठीक है, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। बस इतना याद रखिएगा, आपने जिस भी इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से आपने डिप्लोमा या डिग्री ली है वो रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए, ठीक है। एक तो इस बात का याद रखिएगा। अच्छा, इसमें तीन दिया गया था आपके। सेकंड था आपका master degree in drawing painting या फिर फाइन आर्ट, या फिर आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए ड्राइंग पेंटिंग फाइन आर्ट में, और प्लस आपका टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए ड्राइंग पेंटिंग और फाइन आर्ट में, ठीक है। तो ये सब लास्ट टाइम का जो आपका क्राइटेरिया था Qualification का वो था।
तो मैं आपको सिर्फ इतना सा सजेस्ट करूँगी कि आ, मुझे नहीं पता है बाकी यूट्यूबर्स क्या बता रहे हैं एज Qualification, अगर आप मान सकते हैं तो आप सिर्फ इतना सा विश्वास कीजिए या मानिए, आप सिर्फ 10 से 12 दिन का वेट कीजिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा आप यूट्यूब के चक्कर में पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा आप गूगल करेंगे या जो भी है, सिर्फ और सिर्फ आपका टाइम वेस्ट होगा। जितने भी बीए वाले स्टूडेंट हैं और जितने भी बीएफए या एमएफए वाले स्टूडेंट हैं, सब सिर्फ अपनी पढ़ाई अगर आपने स्टार्ट नहीं की है तो अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दीजिए। इन सब चीज़ों, क्योंकि आपको भी पता है कोई भी यूट्यूबर जो है वो गवर्नमेंट में नहीं बैठा है जो आपको एग्जैक्ट बता दे कि क्या आने वाला है, ठीक है। आप I think आप इस बात को समझ रहे होंगे, ठीक है। कोई भी आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं बता सकता कि offical notification में क्या आने वाला है या फिर गवर्नमेंट की तरफ से क्या चेंज किए गए हैं, ठीक है। क्या पुराना क्राइटेरिया ही रहेगा या फिर कुछ नया उसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कभी भी कुछ भी ऐड कर सकती है, ये कोई नहीं जानता। तो मैं सिर्फ आपको इतना सा सजेस्ट करूँगी कि आप सिर्फ 10-12 दिन का वेट कीजिए, मिक्स मैक्सिमम आप 10 दिन का वेट कीजिए, आपका offical notification आ जाएगा और उसमें आपकी सभी ये चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। उससे पहले बहुत ज़्यादा इधर उधर मत अपना दिमाग लगाइए, क्योंकि इससे सिर्फ और सिर्फ आपका माइंड डाइवर्ट होगा, ठीक है, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होने वाला, आपको कोई भी एंड रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। ये बात आप भी जानते हैं। सिर्फ और सिर्फ आप 10 जगह देखेंगे, आपको 10 तरह की चीज़ें मिलेंगी और सिर्फ और सिर्फ आपका टाइम वेस्ट होगा और आपका जो कन्फ्यूजन लेवल है वो बढ़ेगा ही। आप चाहे इस बात को आप आजमा कर देख लीजिए, ठीक है। तो अगर आप मान सकते हैं तो इस चीज़ को कीजिए कि जैसे ही offical notification आएगा मैं आपके साथ पूरा डिटेल में शेयर करूँगी, ठीक है। और आपके जितना भी हो सकेगा कि आप कौन फॉर्म अप्लाई कर सकता है, नहीं कर सकता, वो सभी चीज़ें। बाकी तब तक आप सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस कीजिए, ज़्यादा इधर उधर मत देखिए। और आप अपनी जो ओल्ड जो क्राइटेरिया था उसके बेस पर आप अपना जो तैयारी है वो कीजिए। बीए वाले भी कीजिए तैयारी और सिर्फ जो बीएफए वाले हैं वो भी तैयारी कीजिए। तैयारी बिल्कुल मत छोड़िए, 10 दिन बहुत लंबा टाइम नहीं है, जहाँ पूरा आ, आपको पता है DSSSB का पूरा एक साल डिले है। 2023 में वैकेंसीज अनाउंस हो गई थी, टेंटेटिव इनका कैलेंडर जारी हो चुका था, लेकिन केस की वजह से नहीं हो पाई थी। तो सिर्फ आप 10 दिन का और वेट कीजिए, आपके सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। पहली बात तो ये, और सेकंड जो बात है वो है आपकी एज को लेकर, ठीक है ना, एज को लेकर।
अच्छा, इतना कंफर्म है कि जो बीए वाले स्टूडेंट हैं, सिर्फ बीए वाले स्टूडेंट एलिजिबल नहीं होंगे, उनको साथ में कोई भी आ, मास्टर डिग्री या फिर कोई भी डिप्लोमा उनका होना ज़रूरी है। इस चीज़ को बीए वाले स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, सिर्फ बीए अलाउ नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि आपका जो एज है उसके रिगार्डिंग, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन भी एज का ही है। बहुत से स्टूडेंट हैं, मोस्टली लेडीज़, जो कि उनको ये डर है कि रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो जो अभी जो लास्ट इन्होंने किया था, जो नए रूल्स लाए थे, उनमें एज जो है वो थर्टी कर दी थी, पीजीटी की भी और टीजीटी की भी। लेकिन फिर उसी का जो इतने टाइम से केस वगैरह चल रहा था, तो अब पूरे पूरे चांस हैं कि आपकी जो एज है वही पुराने वाली होगी, ठीक है। जनरल कैटेगरी की आपकी थर्टी टू, ओबीसी दिल्ली की आपको प्लस थ्री ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा, और आपका जो अदर स्टेट है, ओबीसी अदर स्टेट, उनकी आपकी थर्टी टू ही रहेगी फॉर मैन, और आपका जो एस सी एस टी है उनको प्लस फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा। और ऑल स्टेट वुमेंस की बात करें तो इन्हें जो है वो प्लस या तो एट ईयर का, ठीक है, या फिर टेन ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा। आ, मतलब लगभग चालीस एज इनकी होगी ही। लेकिन ये भी हम सिर्फ ninety percent, ninety nine percent ही बोल सकते हैं, एक परसेंट चांस है कि कुछ चेंज हो जाए। इसलिए मैं आपको बार-बार यही बोल रही हूँ कि आप सिर्फ दस दिन offical notification का वेट कीजिए। अच्छा, एक और ज़रूरी बात यह है कि सर्टिफिकेट, कि आपका जो सर्टिफिकेट है तो क्या ओबीसी जो है दिल्ली का होना चाहिए? बिल्कुल। इसमें एक बात और आप याद रखिएगा, एस सी एस टी का जो आपका सर्टिफिकेट है वो किसी भी स्टेट का चल जाएगा। अगर आप other state S C S T हैं तो वो दिल्ली में भी एस सी एस टी मान्य होगा। लेकिन अगर आपका जो ओ बी सी है वो आपका दिल्ली का सर्टिफिकेट होगा और आपके फादर का भी होगा, तभी आपका मान्य होगा, ठीक है। बस इतनी सी चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अदरवाइज़ आपको डीवी के टाइम पर फिर प्रॉब्लम होगी। और अगर नहीं है तो अभी बहुत टाइम है, आप अपना अप्लाई कीजिए, बनवा लीजिए, अपने डॉक्यूमेंट्स आप रेडी कीजिए, जिनको भी जो भी एलिजिबल हैं अभी तक के हिसाब से, ठीक है। बस यही कुछ बातें थी, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, इधर उधर मत ज़्यादा अपना माइंड डाइवर्ट कीजिए और सिर्फ थोड़े दिन वेट कीजिए। जैसे ही offical notification आता है सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और बहुत ही जल्द हम विद इन वन और टू डेज़ हम एक डिस्कस करेंगे कि फ़र्स्ट पेपर में हमें जो है कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना और किन जो सब जो टॉपिक हैं, कौन सा सब्जेक्ट है जिन पर हमें ज़्यादा फोकस करना है, जो कौन से स्कोरिंग सब्जेक्ट हैं जिनमें हम अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि फ़र्स्ट पेपर में हमें क्या पढ़ना है और कितना वेटेज रहेगा, ठीक है, वो सब चीज़ें। तो आपको एक पता चल जाएगा कि फिर उस वीडियो में कि आपको जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको तो पता होगा कि कैसे क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसा पेपर आता है। लेकिन जो फर्स्ट फर्स्ट टाइम ये एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उन स्टूडेंट्स को थोड़ा सा दिक्कत होती है क्योंकि इसमें टाइम बहुत कम रहता है। तो वो उसमें हम जल्दी ही बात करेंगे क्योंकि आपका फ़र्स्ट पेपर सेकंड पेपर से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने वो क्लियर नहीं किया तो फिर फर्स्ट जो आपका सेकंड पेपर है उसका भी कोई मतलब नहीं है। तो और आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको अपडेट मिलती रहेंगी। पीडीएफ आपको वहाँ पर सभी एग्ज़ाम्स की मिलेंगी, ठीक है। तब तक अपनी तैयारी को कंटिन्यू कीजिए। बाकी बहुत अगर आपका कुछ क्वेश्चन है तो मुझे ज़रूर पूछिएगा। आप टेलीग्राम चैनल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से पूछिए और या फिर आप मुझे कमेंट कीजिए, ठीक है। और जहाँ तक मुझसे हो पाएगा मैं आपके क्वेश्चंस का जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगी।